हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम Numeral Adjectives के बारे में पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे कि Numeral Adjectives कौन से वर्ड्स होते हैं और इनका यूज हम कैसे करते हैं। Numeral Adjectives को हम एडजेक्टिव्स और नंबर भी कहते हैं और these adjectives show how many persons और things are meant and in what order they stand. मतलब कोई चीज़ कितनी है संख्या में, तो इस चीज़ को जब हम बताते हैं तो हम एक वर्ड का यूज़ करते हैं और वो वर्ड Numeral Adjectives कहलाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि एडजेक्टिव्स वो शब्द होते हैं जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं, या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि, अ, एडजेक्टिव वो वर्ड्स होते हैं जो किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में हमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो अगर कोई ऐसा वर्ड है जो किसी नाउन या प्रोनाउन के नंबर को बता रहा है तो वो जो, अ, वर्ड होगा वो उसको हम Numeral Adjective या एडजेक्टिव ऑफ नंबर कहेंगे। जैसे आई हैव थ्री बुक्स, अब यहाँ पे ये बुक्स नाउन है और यहाँ पे जो थ्री ये जो वर्ड है ये बता रहा है कि बुक्स की जो संख्या है वो कितनी है, तो यहाँ पर ये Numeral Adjective हो गया। ऑल मैन आर मोर्टल, अब यहाँ पे मैन नाउन है और ये ऑल बता रहा है कि जो, अ, नंबर है, मतलब ये जो ऑल है ये मैन का नंबर बता रहा है, तो यहाँ पर ये Numeral Adjective हो गया। इसी प्रकार से I want some more books, तो यहाँ पे ये बुक जो है नाउन हो गया और ये जो सम है ये इस बुक के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है, तो यहाँ पे सम Numeral Adjective हो गया। There are fifty students in the class, अब यहाँ पे जो स्टूडेंट्स है वो नाउन है और फिफ्टी जो है वो स्टूडेंट्स के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, तो यहाँ पे जो फिफ्टी है वो एक Numeral Adjective हो गया। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इस सेंटेंस में जो थ्री है और इसमें जो फिफ्टी है ये तो हमें एग्जैक्ट नंबर बता रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे जो ऑल है इस सेंटेंस में और यहाँ पे जो सम है वो हमें एग्जैक्ट नंबर नहीं बता रहे हैं। तो क्या होता है कि कुछ नाउन, कई बार क्या होता है कि, अ, किसी नाउन के एग्जैक्ट नंबर, अ, हो सकता है और जब हम उसके एग्जैक्ट नंबर को रेफर करते हैं तो भी हमें जो, तो भी हम जो वर्ड यूज करते हैं उसके Numeral Adjective कहते हैं। और अगर किसी नाउन का एग्जैक्ट नंबर नहीं है, मतलब एग्जैक्ट नंबर नहीं है और हम कुछ वर्ड यूज करते हैं उसको रेफर करने के लिए, हालाँकि वो वर्ड भी उसकी संख्या ही बता रहा होगा, तो, अ, वो वर्ड भी जो है Numeral Adjective कहलाता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि किसी नाउन की या किसी वस्तु की जो है, अ, जो संख्या अगर हम बता रहे हैं तो वो संख्या बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर में ही हो। तो <clears throat> अगर वो संख्या एग्जैक्ट नंबर में है या नहीं है, मतलब है तो भी, अ, उस नाउन को जो है, अ, उस नाउन की विशेषता बताने वाला या उस नाउन के नंबर बताने वाला जो वर्ड होगा वो Numeral Adjective कहलाएगा। और अगर उसकी संख्या एग्जैक्ट नंबर नहीं है तो भी वो, अ, जो शब्द है जो उसकी स-, कहीं ना कहीं डायरेक्टली उसकी संख्या को बता रहा होगा वो Numeral Adjective होगा। जैसे यहाँ पे, यहाँ पे इस सेंटेंस में इसकी एग्जैक्ट नंबर बताया जा रहा है बुक का कि थ्री है, लेकिन यहाँ पे जो मैन है उनका एग्जैक्ट नंबर नहीं है, ठीक है ना। इसी प्रकार से यहाँ पे भी जो स्टूडेंट्स है उसका एग्जैक्ट नंबर है फिफ्टी, लेकिन यहाँ पे जो बुक्स है उसका एग्जैक्ट नंबर नहीं है। तो हैं ये सार-, हैं ये सारे ही जो है Numeral Adjective, क्योंकि ये काउंटेबल नाउन से पहले रखे हुए हैं और काउंटेबल नाउन की ही संख्या बताई जा सकती है। तो यहाँ पे ये काउंटेबल नाउन्स हैं, <clears throat> ठीक है, यहाँ पर ये काउंटेबल नाउन्स है। तो काउंटेबल नाउन से पहले अगर कोई वर्ड रखा हुआ है और वो कहीं ना कहीं उसकी संख्या को रेफर कर रहा है तो वो Numeral Adjective कहलाता है।
अब Numeral adjectives are of two kinds तो जैसे कि मैंने अभी बताया आपको कि कुछ <clears throat> नाउन्स ऐसे होते हैं मतलब नाउन्स की कई बार क्या होती है कि एग्जैक्ट संख्या बताई गई होती है एग्जैक्ट नंबर बताया गया होता है, कई बार एग्जैक्ट नंबर नहीं बताया गया होता। तो इसी चीज़ को ईजी बनाने के लिए जो Numeral एडजेक्टिव्स हैं उनको दो भागों में बांटा है। तो एक तो जो Numeral एडजेक्टिव होते हैं वो दो प्रकार के होंगे, एक तो डेफिनेट एक इनडेफिनेट ठीक है? तो डेफिनेट Numeral एडजेक्टिव जो एन एग्जैक्ट नंबर तो डेफिनेट Numeral एडजेक्टिव जो होंगे वो एग्जैक्ट नंबर को रेफर करेंगे और एग्जैक्ट नंबर को रेफर करेंगे तो ये दो प्रकार से होंगे, एक तो कार्डिनल्स एक ऑर्डिनल्स ठीक है? जैसे कार्डिनल नंबर्स हो गए जैसे one two three four five इस प्रकार, और ऑर्डिनल नंबर्स हो गए जैसे फ़र्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ इस प्रकार से, ठीक है? जैसे three cats ran up the steps यहाँ पर जो थ्री है, यहाँ पर जो थ्री है वो एक कार्डिनल नंबर है, ठीक है? और telling us the number of cats और यहाँ पे ये जो थ्री वर्ड है वो कैट्स का नंबर बता रहा है कि जो कैट्स थी उनकी संख्या कितनी थी। लेकिन अगर हम ऐसे कहें the third cat was the brown cat तो यहाँ पे जो थर्ड कैट है, यहाँ पे जो थर्ड है, ये भी एक ऑर्डिनल नंबर है और telling us some information about the position of the brown cat. यहाँ पे ये जो थर्ड है ये ऑर्डिनल नंबर तो है, लेकिन ये हमें पोजीशन बता रहा है इस नाउन की। तो जो कार्डिनल नंबर्स हैं वो तो हमें जो है नंबर बताते हैं किसी नाउन का, और जो ऑर्डिनल नंबर्स होते हैं वो हमें उस नाउन की पोजीशन बताते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो डेफिनेट Numeral एडजेक्टिव्स होते हैं वो एग्जैक्ट नंबर को रेफर करते हैं। इसमें दो प्रकार के जो है नंबर शामिल होते हैं, एक तो कार्डिनल नंबर्स और एक ऑर्डिनल नंबर्स। तो कार्डिनल नंबर्स होते हैं वो हमें एग्जैक्ट नंबर बताते हैं, और जो ऑर्डिनल नंबर्स होते हैं वो हमें उस नाउन की पोजीशन बताते हैं। नेक्स्ट है इनडेफिनेट Numeral एडजेक्टिव। तो indefinite numeral adjective do not indicate an exact number. जो इनडेफिनेट Numeral एडजेक्टिव्स होते हैं वो किसी एग्जैक्ट नंबर को जो है इंडिकेट नहीं करते हैं। Indefinite numeral adjectives can give us an idea as to how many but it is not specific. मतलब जो इनडेफिनेट Numeral एडजेक्टिव्स होते हैं वो how many का आंसर तो होते हैं, मतलब how many मतलब कितना कोई नाउन है, उन वो नाउन जो है वो संख्या में कितने हैं वो तो हमें बताता है, लेकिन ये जो संख्या होती है वो स्पेसिफिक नहीं होती है, मतलब एग्जैक्ट नहीं होती है। जैसे a few cats ran up the stairs, तो यहाँ पे few tell us something about the number of cats, मतलब जो फ्यू है यहाँ पे ये हमें उस कैट्स का नंबर तो कहीं ना कहीं बता रहा है, लेकिन बट नथिंग डेफिनेट, लेकिन ये जो नंबर है ये डेफिनेट नहीं है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, a few cats ran up the stairs मतलब कुछ जो बिल्लियाँ हैं वो सीढ़ियों की तरफ दौड़ी, तो कितनी बिल्लियाँ दौड़ी ये हमें एग्जैक्टली पता नहीं चल रहा है। जैसे यहाँ पे इन एग्जाम्पल्स में जैसे इन एग्जाम्पल्स में जैसे मैन कितने हैं नहीं पता है, लेकिन कहीं ना कहीं तो नंबर ही बताया जा रहा है। यहाँ पे देखिए बुक्स कितनी है नहीं पता है, एग्जैक्टली नहीं पता है, लेकिन बुक्स हैं तो इसका मतलब सम बुक्स हैं तो इसका मतलब काउंटिंग में वो तो उनका कुछ तो नंबर होगा ही। तो यहाँ पे तो बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर बताया जा रहा है थ्री, यहाँ पे भी बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर बताया जा रहा है फिफ्टी, लेकिन यहाँ पे एग्जैक्ट नंबर नहीं बताया जा रहा है और यहाँ पे भी एग्जैक्ट नंबर नहीं बताया जा रहा है ये।
ठीक है? तो ये यहाँ पे जो है डेफिनेट Numeral एडजेक्टिव होगा। ये जो थ्री होगा, ये क्या होगा? डेफिनेट Numeral एडजेक्टिव होगा। लेकिन यहाँ पे जो सम है, ये इनडेफिनेट Numeral एडजेक्टिव होगा। ठीक है? तो जो Numeral एडजेक्टिव जो होते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं, डेफिनेट और इनडेफिनेट। तो इनडेफिनेट Numeral एडजेक्टिव्स में हम इन एडजेक्टिव्स को शामिल कर सकते हैं, जैसे मैनी हो गया, फ्यू हो गया, ऑल हो गया, सम हो गया, सेवरल हो गया। ठीक है? जैसे मैनी मैन are dishonest, बहुत से लोग डिसऑनेस्ट होते हैं, लेकिन कितने मैन, हालाँकि इनकी संख्या तो रेफर हो रही है कहीं ना कहीं, लेकिन एग्जैक्ट जो नंबर है वो रेफर नहीं हो रहा है, एग्जैक्ट इनकी संख्या कितनी है वो नहीं बताई जा रही है। इसी प्रकार से फ्यू मैन आर ऑनेस्ट, तो यहाँ पे मैन को रेफर करने, मैन की संख्या कौन बता रहा है, फ्यू, लेकिन एग्जैक्ट नंबर नहीं पता चल रहा है हमें। इसी प्रकार से some man accept their fault, तो यहाँ पे जो मैन है वो एक काउंटेबल नाउन है और इससे पहले देखिए सम है, लेकिन संख्या तो कहीं ना कहीं बताई जा रही है, लेकिन वो संख्या एग्जैक्ट नहीं है, हमें नहीं पता चल रहा है। इसी प्रकार से ऑल मैन आर मोर्टल, तो यहाँ पे जो मैन है उसको रेफर करने के लिए ऑल का यूज़ किया गया है, कहीं ना कहीं मैन की संख्या तो रेफर हो रही है लेकिन एग्जैक्ट नंबर नहीं पता चल रहा है। तो इस प्रकार से <clears throat> जो इंडेफिनेट Numeral एडजेक्टिव्स होते हैं वो एग्जैक्ट नंबर को रेफर नहीं करते हैं। ठीक है, हालाँकि एक बात क्लियर है कि जो Numeral एडजेक्टिव्स होते हैं वो किसी ऐसे नाउन के साथ यूज होते हैं जो काउंटेबल होता है। ये बात आपको माइंड में रखनी है, काउंटेबल नाउन के साथ ही हम Numeral एडजेक्टिव्स को यूज़ करते हैं। ठीक है, क्योंकि अगर कोई नाउन काउंटेबल होगा तो ही हम उसकी संख्या बता सकते हैं और तभी तो ही हम उसके नंबर बता सकते हैं, चाहे वो नंबर एग्जैक्ट नंबर बताया गया हो चाहे वो इनडायरेक्टली बताया गया हो। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि Numeral एडजेक्टिव दो प्रकार के होते हैं, definite Numeral adjective, indefinite Numeral adjectives. जो Numeral एडजेक्टिव्स होते हैं वो किसी काउंटेबल नाउन से पहले यूज होते हैं और अगर उस नाउन की संख्या बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर में है तो वो डेफिनेट Numeral एडजेक्टिव होगा, और अगर वो एग्जैक्ट नंबर में नहीं है तो इसका मतलब वो इंडेफिनेट Numeral एडजेक्टिव होगा। तो कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video, happy learning, bye bye.